हेलो दोस्तों, मैं श्री अपने चैनल Shri D Foods में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ Homemade Healthy Pizza की रेसिपी, जो कि अपने घर पर बनाकर अपने बच्चों को खिला सकते हैं और बहुत ही कम से कम सामग्री में। इसमें आपको ना ही ईस्ट डालने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही इसमें आपको मैदे की आवश्यकता पड़ेगी और ना ही जो मार्केट वाला आप बहुत ढेर सारा चीज़ इसमें डालते हैं, ना ही आपको उसकी आवश्यकता पड़ेगी। बहुत ही कम से कम सामग्री में आपका ये होममेड पिज़्ज़ा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस पिज़्ज़ा बनकर रेडी हो जाएगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप ना करें। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि कैसे हमने होममेड पिज़्ज़ा बनाया है हेल्दी वाला। तो इसको बनाने के लिए हमने बेस बनाने के लिए सूजी लिया है। सूजी आपके पास महीन वाली होनी चाहिए, अगर महीन ना हो तो इसको आप दो बार मिक्सी जार में चला लीजिए। तो मैंने मिक्सी जार में इसको चला लिया है। आप इसे दही या मट्ठे की सहायता से इस तरीके से बैटर की तरह बना लें। इसमें लम्स नहीं पड़ता, इस बात को आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी फिट जाता है। तो ये हमने फेंट लिया है और इसको हमने रख दिया एक साइड में। उसके बाद से हमने आलू ले लिया है और आलू को छील लिया है। छीलने के बाद से इसको हमने पानी में डाल दिया है, क्योंकि अगर आप पानी में नहीं डालेंगे तो ये काला हो जाता है। उसके बाद से हमने ले लिया है कद्दूकस, और कद्दूकस का जो सबसे बड़ा वाला जो छेद है इससे हम इसे कद्दूकस कर लेंगे आलू को। ये आलू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है जो हमारा पिज़्ज़ा बेस है उसमें, क्योंकि ये क्या करता है उस पिज़्ज़ा बेस के टेस्ट को बढ़ाने के साथ-साथ उसके जो क्रिस्पीपन होता है उसको भी बढ़ा देता है। अब ये देखिए हमारा आलू ये पूरा कद्दूकस हो चुका है। इसको भी हम थोड़ा सा पानी डालकर धुल लेंगे। तो ये देखिए पानी डालकर हम इसे धुल लेंगे, क्योंकि अगर हम इसे नहीं धुलेंगे तो इसके चारों तरफ ये जो सफ़ेद सफ़ेद सा है ना, इसको स्टार्च बोलते हैं, ये हो रह जाता है, तो इसका टेस्ट नहीं अच्छा आता है। तो हमने आलू जो कद्दूकस किया था वो भी धुल लिया है और इस बैटर में हम इसको ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद से इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से मिक्स करेंगे कि आलू और हमारा जो ये बैटर है अच्छे से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा हम इसमें प्याज भी ऐड कर रहे हैं, आप चाहे तो इसमें शिमला मिर्च वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग है। लेकिन आप इसमें सिर्फ प्याज ही ऐड करें। थोड़ा सा अगर लहसुन हो आपके यहाँ तो लहसुन भी आप कूट कर इसमें ऐड कर सकते हैं। लहसुन का भी टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ और बहुत ही थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जो सफ़ेद वाला तिल होता है वो। और उसके साथ साथ इसमें मैं थोड़ा सा अजवाइन ऐड कर रही हूँ। अजवाइन बिल्कुल ऑप्शनल है और सफ़ेद तिल भी ऑप्शनल ही है। ये आप ऐड करना चाहें तो ऐड करें, नहीं मत करें, ज़रूरी नहीं है कि आप इसे ऐड ही करें।
आप इसमें ऐड करना चाहें तो खाने का सोडा ऐड कर सकती हैं, पर मैं इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा इसमें मैं चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। आपके पास अगर पिज़्ज़ा हब्स है, आप उसे भी इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि पिज़्ज़ा हब्स का टेस्ट इसमें अच्छा आता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप ऐड ही करें, लेकिन अगर आप नहीं, अगर आप ऐड कर देंगी तो और अच्छा आएगा, बच्चों को बिल्कुल पिज़्ज़ा वाला टेस्ट आएगा। और ये आप घर पर जब चाहें तो बना सकती हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। थोड़ा सा इसमें आपको ज़रूरी नहीं है कि आप ऐड ही करें, थोड़ा सा इसमें आ, कोई मसाला अगर आपके पास है चटपटापन लाने के लिए तो ऐड कर सकती हैं, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकती हैं। उसके साथ साथ इसके ऊपर डालने के लिए मैंने आ, कुछ सब्जियां कट कर ली हैं, जिसमें मैंने टमाटर गोल गोल स्लाइस में कट किया, प्याज को मैंने बड़े बड़े स्लाइस में कट किया है, उसके साथ साथ मैंने कट किया है शिमला मिर्च, वो भी मैंने बड़े बड़े स्लाइस में कट किया है। आधा चम्मच से भी कम मैंने तेल डाल दिया है पैन में और चारों तरफ से इस तरह इस तरीके से घुमा दिया। इस तरीके से घुमाने से क्या होता है कि हर तर, हर जगह मेरा तेल जो होता है, जो तेल होता है पूरी तरह से हर जगह फैल जाता है। तो जब हम बैटर डालेंगे तो बैटर चिपकेगा नहीं। अगर तेल नहीं फैला रहेगा तो बैटर जब डालेंगे तो चिपक जाएगा और वो बाहर नहीं निकलेगा। तो बैटर को निकालने के लिए हमको तेल को चारों तरफ इस तरीके से फैलाना होता है। हाँ, ये बात ध्यान रखिएगा कि एक या दो ही में फैलाना होता है, उसके बाद से वो ऑलरेडी निकलना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि हमारा जो तवा या पैन होता है वो ऑयली हो जाता है। उसके बाद से बैटर इसमें डाल के अच्छे से हमको फैला देना है। अच्छे से वो भी थोड़ा सा मोटा सा फैलाना है, क्योंकि अगर हम इसको मोटा सा फैलाएंगे तभी इसका जो मतलब लुक है वो बिल्कुल पिज़्ज़े वाला आएगा। आप इसके ऊपर चीज़ डाल सकते हैं, पर चीज़ चूँकि अनहेल्दी होता है, मेरा ये मानना है, तो इसलिए चीज़ आप ना डालें तो बेहतर ही होगा। उसके बाद से आप इसके ऊपर से सब्जियां लगा लें, जो भी आपके पास सब्जियां अवेलेबल हो। मेरे पास प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर अवेलेबल था तो मैंने वही लगा लिया है। आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल हो आप उसे लगा सकती हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप प्याज और शिमला मिर्च ही और ये टमाटर ही आप इसमें लगाएं। तो इसमें मैंने ये सब्जियां लगा दिया है। पहला वाला जो मैं बना रही हूँ इसमें मैं कोई भी सॉस नहीं ऐड कर रही हूँ, बिना सॉस का बना रही हूँ और उसको मैं दिखा रही हूँ कि उसका लुक कैसा आ रहा है। तो ये पहले वाले को मैंने ढक दिया है और इस तरह से ढक ढक के आपको बनाना है। उसके बाद से कुछ देर बाद मैंने इसे खोला और अच्छे से चारों तरीके, चारों तरफ से इस तरीके से पहले मैंने छुड़ा लिया। जब भी आप इसे पलट, जब भी आप चीला या फिर ऐसी कोई चीज़ हो जो लिक्विड वाली है उसे आप पलट पलटने की कोशिश जब करें तो आप सीधे ना पलटें, पहले इसको चारों तरफ से छुड़ा लें, उसके बाद से आप पलटें। तो इस तरीके से आपको पलट लेना है, इस तरीके से आपको पलट लेना है और पलटने के बाद से फिर से आपको ढक कर ही पकाना है, क्योंकि इसके अंदर जो लिक्विड होता है ना, उसको पकने के लिए भाप की आवश्यकता होती है। तो भाप कैसे मिलेगा जब आप इसे ढकेंगे तब? तो जब इसको आप ढक देंगे तो ये ढक के अच्छे से पक जाएगा। तो ये दोनों तरफ से आपको पका लेना है। देखिए इसमें हमने कोई भी सॉस वगैरह ऐड नहीं किया है। हम दोनों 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 तरीके का टेस्ट लेना चाहते थे कि दोनों का कैसा टेस्ट था। तो सॉस वाला टेस्ट थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा था और बगैर सॉस वाले का टेस्ट थोड़ा कम अच्छा लगा था। हाँ, उसको तो उसको आप सॉस के साथ लगाकर खा सकते हैं। इसके ऊपर आप चीज़ डालना चाहें, क्योंकि मैंने एक बार बाद में बनाया था, थोड़ा सा चीज़ डाल दिया था, पिज़्ज़ा हब्स डाल दिया था, तो उसका टेस्ट और अच्छा आ रहा था। तो आप लोग चीज़ और पिज़्ज़ा हब्स अगर डाल देंगे तो उससे टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इसको इस पे ये हमने दूसरा वाला भी लगा दिया है और इस पर भी हम चारों तरफ इस तरीके से सब्जियाँ लगा देंगे। तो देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल पिज़्ज़े वाला लुक लग रहा है। बच्चे हेल्दी चीज़ें वो भी मांग मांग के खाएंगे, सिर्फ ये सोच के कि ये पिज़्ज़ा है। आप पिज़्ज़ा के नाम पे किसी कुछ भी खिला सकते हैं, क्योंकि पिज़्ज़ा आजकल बच्चों का फेवरेट हो चुका है। उसके बाद से हमने इसके ऊपर सिर्फ टोमेटो सॉस डाल दिया है। आप कोई भी सॉस डाल सकते हैं। उसके बाद से इसको भी मैं ढक के पका रही हूँ। इसका लुक बहुत अच्छा आया था। देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। जब ये सॉस पड़ गया ना, देखने में बहुत ही रंग बिरंगा और टेस्टी सा लग रहा था देखने में। तो इसको अभी हमने बनाकर रेडी कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे बाहर। इसको हमने पलटा नहीं था, इसको हमने बगैर पलटे निकाल पलटे बनाया था। तो अब हम इसे देख लेंगे कट करके कि ये अंदर से पका है कि नहीं, और इसका मतलब कि अंदर से इसका वो कैसा है, स्ट्रक्चर कैसा है। क्योंकि जो हम लोग उत्पम वगैरह बनाते हैं ना, तो उसको हम लोग ढक पलटते नहीं हैं, बगैर पलटे ही बनाते हैं, तो भी वो अच्छे से पक जाता है। ये देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और खाने में इसका टेस्ट तो अमेजिंग आता है। एक बार अपने घर में आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा। आप लोग इसे बच्चों के टिफ़िन में भी बना कर दे सकती हैं। आप लोग का अगर आप लोग अपना वेट लॉस कर रहे हैं तो भी आप इसे बना सकते हैं, क्योंकि ये वेट लॉस में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होगा, क्योंकि इसमें ऑयल बहुत ही कम लगता है। और अगर ये ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और उसके साथ साथ अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं
तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियोस आप लोगों को नोटिफिकेशन के रूप में प्राप्त होते रहें। तो चलिए चलते हैं और इसे हम कट कर लेते हैं। ऐसे कट करके आपको दिखाते हैं कि कट करने के बाद से इसका जो लुक है वह कैसा आया है। तो देखिए कट करने के बाद से जब हमने इसे खाया तो बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। तो देखिए हम इसे कट कर ले रहे हैं बिल्कुल पिज़्ज़ा की तरह। तो आप आप भी अपने बच्चों को इस ये वाली रेसिपी बनाकर खिलाइए। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और डिलीशियस भी है। चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।